अस्सलाम वालेकुम, मैं UmairMuneer आज के ताज़ा crypto news को लेकर ilmeaalim के चैनल पे हाजिर हूँ। आज सबसे पहले बात की जाए तो आज है अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस और सबसे पहले अगर बिटकॉइन की बात कर ली जाए तो बिटकॉइन इस फोर आवर टाइम पीरियड पे काफ़ी अच्छा एक बुलिश रन दिखाया है बिटकॉइन ने और फोर्टी सिक्स थाउजेंड के लेवल से सीधा फोर्टी नाइन थाउजेंड के लेवल तक गया है और काफ़ी ज़बरदस्त बुलिश रन दिखाया है। और क्योंकि न्यूज़ जो है वो काफ़ी अच्छी आ रही थी और काफ़ी ज़्यादा बाइंग भी हुई है बिटकॉइन की, उसके बारे में अगर मैं आपको बताता चलूँ तो एक बिटकॉइन के एक ही वेल ने, जिसको कि बिटकॉइन का तीसरा सबसे बड़ा वेल कहा जाता है, उसी ने पिछले दिनों बिटकॉइन की तकरीबन चौबीस मिलियन डॉलर ऑफ वर्थ की बिटकॉइन की बाइंग की है। अब वो वेल कौन है उसके बारे में तो अभी तक किसी को भी नहीं पता, बिल्कुल अनोनिमस है वो शख्स। लेकिन उसने तकरीबन छब्बीस और सत्ताईस ऑफ अगस्त को दो दिन में सिर्फ पाँच सौ चार बिटकॉइंस की बाइंग की है। तो ये एक काफ़ी बड़ी वजह थी कि एकदम हम लोगों ने देखा कि काफ़ी अच्छा एक बूस्ट आया बिटकॉइन के अंदर। इसके अलावा दूसरी न्यूज़ अगर मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ तो जैसा कि मैंने आपको पिछले बुलेटिन के अंदर बताया था कि एल सल्वाडोर जो कि अपने कंट्री के अंदर बिटकॉइन को सेवन्थ ऑफ सितंबर को बिल्कुल लीगल कर देगा और लोग मतलब आमतौर पर उससे बाइंग और सेलिंग वगैरह कर सकेंगे। और मैंने आपको बताया था कि हम लोग देखेंगे कि दूसरे कंट्रीज़ भी जो है अब बिटकॉइन की तरफ आएंगे। तो दूसरी न्यूज़ अब क्यूबा की तरफ से आ रही है कि जहाँ पे क्यूबा की गवर्नमेंट कह रही है कि वो अब बिटकॉइन को प्रॉपरली लीगलाइज कर देंगे अपने कंट्री के अंदर और फिर उसको यूज़ करते हुए लोग पेमेंट्स वगैरह भी कर सकेंगे। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है कि एल सल्वाडोर की तरह अब दूसरे कंट्रीज़ ने भी उसके नक्शे कदम पे चलना शुरू कर दिया है। और इसके अलावा दूसरी अगर मैं न्यूज़ आपके साथ शेयर करता चलूँ तो न्यूज़ आ रही है फिडेलिटी इन्वेस्टमेंट्स की तरफ से, जो कि नॉर्थ अमेरिका की एक काफ़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी है। और इनकी प्राइस प्रेडिक्शन के मुताबिक जो बिटकॉइन की जो वैल्यू है वो ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में वन मिलियन डॉलर, दो हज़ार तीस में दस मिलियन डॉलर और दो हज़ार पैंतीस में हंड्रेड मिलियन डॉलर्स को टच कर सकती है। अब इन्होंने इसी मंथ में बी टी सी के ऊपर एक रिपोर्ट पब्लिश की है कि जिसमें उन्होंने बी टी सी के बारे में गाइड किया है अपने क्लाइंट्स को, और बकौल फिडेलिटी के तकरीबन नब्बे परसेंट ऑफ उनके जो क्लाइंट्स हैं वो बी टी सी का एक्सपोजर चाहते हैं। तो मैं आपको पिछले कई बुलेटिन्स के अंदर बताता आ रहा हूं कि बिटकॉइन जो है वो हम जैसे रिटेलर से निकल के बड़े बड़े जो इंस्टीट्यूशंस हैं या सरमायादार हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए इसे होल्ड करने चाहते हैं, जैसे कि लोगों ने अपने पास गोल्ड को रखा हुआ है। और इसी तरह एक वक्त आएगा कि जब बिटकॉइन की वैल्यू दो हज़ार पैंतीस में फिडेलिटी के मुताबिक जो हंड्रेड मिलियन डॉलर्स को टच करेगी, वो अभी इन लोगों ने फजूल में नहीं कहा है। मतलब कि एक वक्त आएगा कि कंट्रीज़ जो है, जैसे कि उन्होंने गोल्ड अपने पास रिजर्व रखे हुए हैं, गोल्ड को एक स्टैंडर्ड रखा हुआ है पैसे वगैरह प्रिंट करने के लिए, इसी तरह कंट्री जो है वो बिटकॉइन को रखेंगे एज ए रिजर्व। और ये वक्त वो वक्त होगा कि जब बिटकॉइन की जो वैल्यू है वो मिलियंस ऑफ डॉलर्स को टच कर रही होगी। और इसी तरह एक और ट्वीट अगर मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ तो तकरीबन पिछले तीन माह के दरमियान में चौरासी परसेंट ऑफ बिटकॉइन जो है उसकी जो सप्लाई है वो मूव ही नहीं हुई है। मतलब कि लोगों ने तकरीबन चौरासी परसेंट ऑफ होल्डर्स जो है बिटकॉइन के, उन्होंने पिछले तीन महीने में बिटकॉइन को मूव ही नहीं किया है। और पिछले तीन महीनों में हम लोगों ने देखा है कि बिटकॉइन की जो वैल्यू है उसने काफ़ी अच्छी करेक्शंस भी ली है पिछले तीन महीनों के अंदर, लेकिन फिर भी लोगों ने उसको आगे पीछे नहीं किया, मतलब कि उसको सेव करके रखा हुआ है। और इसका यही मतलब है कि लोग जो हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए बिटकॉइन को अपने पास सेव कर रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है बिटकॉइन के लिए और हम लोग देखेंगे कि बिटकॉइन की जो वैल्यू है वो अगले कई सालों में मिलियंस ऑफ डॉलर्स को टच करेगी। इसके अलावा दूसरी न्यूज़ अगर मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ तो दूसरी न्यूज़ आ रही है एस ई सी की तरफ से कि जहाँ पे एस ई सी ने एक कॉन्ट्रैक्ट किया है N chain dot A I के साथ। अब N chain dot A I जो है वो एक ऐसी कंपनी है जो कि अब एस ई सी को बताया करेगी कि डिसेंट्रलाइज फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस है उनके अंदर क्या डेवलपमेंट्स वगैरह आ रही हैं। अब जैसा कि एस ई सी के बारे में हम लोग जानते हैं कि इन लोगों ने रेगुलेशंस वगैरह बनानी है प्रॉपर क्रिप्टो करेंसी के लिए और यू एस गवर्नमेंट ने प्रॉपर इख्तियार दे दिया है एस ई सी को। तो एस ई सी ने अब एन चेन ए आई के साथ एक साल की डील की है कि जिसकी टोटल जो वैल्यू है वो six hundred twenty five thousand dollars है और इसके मुताबिक अब ए आई चेन प्रॉपर इंफॉर्मेशन देगी एस ई सी को और फिर एस ई सी जो है वो उसके मुताबिक रेगुलेशंस वगैरह बनाएगी डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर। और अब अगर बात की जाए एथेरियम की तो एथेरियम की वैल्यू जो है वो तकरीबन इस वक्त थर्टी डॉलर्स को टच कर रही है और ओवरऑल अगर बर्निंग की बात की जाए तो hundred eighteen thousand one hundred seventy six Ethereum overall अब तक बर्न हो चुके हैं। और मैं आपके साथ जो मेन रीजंस शेयर करना चाहता हूँ कि मैं क्यों अभी भी एथेरियम के ऊपर बुलिश हूँ, असल में मैं वो आपके साथ अगर शेयर करता चलूँ तो इस वक्त सबसे पहले जो रीज़न है वो ये है कि एथेरियम की जो टोटल सप्लाई है उसके अंदर काफ़ी शॉक्स वगैरह आ रहे हैं कि मतलब कि इस वक्त जो एथेरियम की नेट इन्फ्लेशन है वो बी टी सी से कम हो चुकी है। जैसे कि आप इधर आप देख सकते हैं कि बी टी सी की जो एनुअलाइज्ड इन्फ्लेशन है वो अभी भी one point seven five percent है और दूसरी तरफ एथेरियम की one point one one percent है। इसका मतलब ये है कि जो एथेरियम की जो सप्लाई शोक है वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है, कि जिसका मतलब ये है कि जो एथेरियम है वो एक्सचेंजेस के अंदर कम हो रहा है, ठीक है, जो कि ये जाहिर कर रही है कि जो होल्डर्स हैं एथेरियम के वो एम कर रहे हैं कि वो लोग एथेरियम को काफ़ी आगे जाके मतलब कि देर से उसकी सेलिंग वगैरह करेंगे। और इसके अलावा एथेरियम के बारे में अगर मैं आपको बताता चलूँ तो एथेरियम के जो डेवलपर्स हैं वो इस वक्त किसी भी दूसरी क्रिप्टो करेंसी से सबसे ज़्यादा है। मतलब कि अगर किसी भी शख्स ने या किसी भी कंपनी ने अपनी क्रिप्टो करेंसी निकालनी है, क्रिप्टो टोकन निकालने हैं, तो उसको बहुत ईजीली ऐसे डेवलपर्स मिल जाएंगे जो कि एथेरियम नेटवर्क के ऊपर उसके जो क्रिप्टो करेंसी है उसको लॉन्च करवा देंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ी रीज़न है जिसके मुताबिक हम लोग देखेंगे कि एथेरियम की जो वैल्यू है वो फ्यूचर में और भी ज़्यादा बढ़ती जाएगी।
और इसके अलावा एक और रीज़न आपके साथ शेयर करता चलूँ तो जो E I P fifteen fifty nine है उसके बाद जो डिफ्लेशनरी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इसी के साथ साथ जो टोटल स्टेकिंग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। जैसे कि आपके मैंने कल के न्यूज़ बुलेटिन के अंदर भी बताया कि तकरीबन twenty three billion dollars of worth जो इथेरियम है वो इस वक्त स्टेक किया हुआ है, मतलब कि वो प्रॉपर लॉक्ड है। और इसकी वजह से जो उसकी वैल्यू के अंदर अगर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा बहुत भी वर्स्ट वर्स्ट सिनेरियो के अंदर भी हम लोग डिप देखेंगे तो उसकी इथेरियम की जो वैल्यू है वो सेवनटीन हंड्रेड डॉलर या टू थाउजेंड डॉलर तक ही जाएगी, उससे नीचे नहीं जा सकती इथेरियम की वैल्यू, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वर्थ ऑफ इथेरियम जो है वो इस वक्त लॉक हुआ पड़ा है। और इसके अलावा अगर हम लोग जानते हैं कि जो इथेरियम है वो एक ट्रेंड सेटर है, मतलब कि मार्केट के अंदर जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स लेकर आया वो भी इथेरियम था। इसके अलावा gamifications, decentralised exchanges, yield farming और इसी तरह जितने भी leading platform of N F Ts हैं ये सारे के सारे जो हैं वो इथेरियम नेटवर्क के ऊपर काम कर कर रहे हैं। तो ये कुछ रीजंस हैं कि जिसकी वजह से मैं अभी भी इथेरियम के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ और मैं देख सकता हूँ कि जो इथेरियम की जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा पुल बैक करेगी और अपने ऑल टाइम हाई को तोड़ के और भी ज़्यादा ऊपर हम लोग इथेरियम की वैल्यू को जाते हुए देख सकते हैं। इसके अलावा अगर अब मैं बात करता चलूँ कार्डानो की, तो कार्डानो के अंदर हम लोगों ने थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने इसकी वैल्यू के अंदर एक ग्रीन रन देखा है और इसकी जो रीज़न है वो ये है कि अभी थोड़ी देर पहले चार्ल्स हॉस्किंसन ने अपने यूट्यूब चैनल पे लाइव आके अपनी कम्युनिटी को बताया कि थोड़ी देर पहले उन्होंने मीटिंग की है अपनी टीम के साथ और उस मीटिंग में उन्होंने बताया है कि वो बहुत ज़्यादा होपफुल है कि इनकी जो अलोंजो मेन नेट जो है वो बारह सितंबर को ही लॉन्च होगा, मतलब कि things are going as they planned. और चार्ल्स हॉस्किंसन की यही जो कम्युनिटी अपडेट की आदत है, शायद यही एक बहुत बड़ी वजह है कि हम लोग देखते हैं कि जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स जो कि मार्केट में और भी बहुत ज़्यादा हैं, कि जैसे कि सोलाना है, लूना है और पोल्का डॉट है, लेकिन फिर भी सारी की मार्केट में जो सरमायादारी है वो कार्डानो ही कैप्चर कर रही है। इवन इथेरियम का जो कि किलर कहा जाता है बाइनेंस को, मतलब कि बी एन बी को, उसकी भी जगह अब कार्डानो ने ले ली है। और यही जो चार्ल्स हॉस्किंसन की जो सबसे बड़ी आदत है कि वो अपनी कम्युनिटी को साथ लेके चलते हैं और अपनी कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा अपडेट रखते हैं और इसकी वजह से कम्युनिटी के अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं यार ये जो कार्डानो है ये एक अच्छा प्रोजेक्ट है। यही एक बहुत बड़ी वजह है कि अब कार्डानो को असल में इथेरियम किलर कहा जाता है। और चार्ल्स हॉस्किंसन ने यह भी बताया कि समथिंग गुड, और फिर उसके बाद थोड़े ब्रेक के बाद उन्होंने कहा था कि बैड हैपन। तो इसका मतलब यही है कि उन्होंने ये एक साइन दिया है कि आप लोगों ने एकदम ही अपनी सारी की सारी जो इन्वेस्टमेंट है वो कार्डानो के ऊपर नहीं कर देनी। इसके अलावा लास्टली अगर मैं आपके साथ न्यूज़ शेयर करता चलूँ जो कि है एन एफ टी के मुतालिक कि कोबे ब्रायंट जो कि बास्केटबॉल के एक बहुत बड़े प्लेयर थे, उनकी ऐसी पिक्चर्स जो कि मतलब कि इतनी मशहूर नहीं है, उनको as an N F T use करते हुए लोगों ने अब उसको बेचना वगैरह शुरू कर दिया है। तो ये एक बहुत अच्छा आइडिया है और इसमें मतलब कि मैं एक पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करता चलूँगा कि मेरा एक दोस्त था, उसको पुराने कॉइन्स कलेक्ट करने की ना काफ़ी एक आदत थी। तो उसने काफ़ी ज़्यादा जो पुराने कॉइन्स हैं, मतलब कि एटीन हंड्रेड्स के अंदर भी जो कॉइन्स यूज़ होते थे उनको उसने जमा करके रखा हुआ था। तो उसको चूँकि क्रिप्टो की नॉलेज भी थी तो मैंने उसको आइडिया दिया कि उसको कुछ जो कॉइन्स हैं उनको as an N F T बना के बेच देना चाहिए। तो उसने रिसेंटली जो है मतलब कि तीन चार दिन पहले अपने जो दो कॉइन्स जो है उनको बेचा है एज एन एन एफ टी, और तकरीबन ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से थ्री थाउजेंड डॉलर्स के उसने सिर्फ दो कॉइन्स की एन एफ टी अपनी बेची है। तो ये मैं आइडिया आपको देना चाहता हूँ इस एक्सपीरियंस के साथ भी, अगर कि अगर आपके पास भी किसी बहुत बड़े लेजेंड प्लेयर की या किसी बहुत बड़े लेजेंड की आपके पास पिक्चर्स वगैरह पड़ी हैं उसको, या आपके पास कोई एक ऐसी चीज़ पड़ी है जो कि अब बहुत पुरानी हो चुकी है, अब उनके एन एफ टीज़ को बना के बेच सकते हैं और काफ़ी अच्छे पैसे जो हैं वो आप इसे बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का न्यूज़ बुलेटिन अच्छा लगा होगा। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।